और ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत स्वागत है। Uttarakhand की 70 विधानसभा सीटों पर आज 632 प्रत्याशी मैदान में उतरे हुए हैं और आम जनता मतदान करने के लिए मतदान केंद्रों पर पहुंची हुई है। अलग अलग जगह से मेरे सहयोगी लगातार मेरे साथ जुड़े हुए हैं, पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। जो चुनावी कवरेज है News World India की वो लगातार बनी हुई है। तो ऐसे में अलग अलग विधानसभाओं से और लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं। शहजाद रुड़की से, केशव बहादराबाद से, वहीं भगवान सिंह पौड़ी से मेरे साथ जुड़ गए हैं, संजय ऋषिकेश से मेरे साथ जुड़ गए हैं, उनका मैं रुख करूंगी। और ऋषिकेश, पौड़ी, रुड़की और बहादराबाद के हालात कैसे हैं ये हम जानने की कोशिश करेंगे। वहां पर वोटिंग प्रतिशत कितना हुआ है ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। फिलहाल आपको तुरंत अपडेट दे दूं कि दो घंटे का वक्त बीत चुका है, आठ बजे से मतदान शुरू हुआ था, आठ प्रतिशत मतदान जो है ओवरऑल हो चुका है। अगर अलग अलग जगहों की बात करूं तो अलग अलग जगह पर आंकड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन आठ प्रतिशत तक मतदान हुआ है। देखिए, अगर पहाड़ी इलाकों की मैं बात करूं तो वहां पर जो संख्या है मतदाताओं की वो कुछ हद तक कम नजर आती है, लेकिन अगर मैदानी इलाकों की मैं बात करूं तो मैदानी इलाकों में भरपूर संख्या जो है वो आम जनता की नजर आ रही है, मतदाताओं की नजर आ रही है। जो उत्साह है वो अलग से देखने के लिए मिल रहा है। जैसा कि मंगलौर से आपने तस्वीरें देखी थी, मंगलौर में काफी संख्या में महिलाएं जो हैं वोट करने के लिए पहुंच रही हैं। इसके अलावा रुड़की, बहादराबाद, पौड़ी और ऋषिकेश का भी हम रुख करेंगे, वहां पर किस तरह के हालात देखने के लिए मिल रहे हैं ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल कुछ ही देर में मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़ेंगे, उससे पहले आप देख सकते हैं तस्वीरें। अगर कांग्रेस और बीजेपी की टक्कर की हम बात करें तो ऋषिकेश से जो नाम सामने आ रहे हैं वो भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर है। कपकोट से ललित मोहन, सुरेश गरिया, ये इन दोनों के बीच तगड़ा कंपटीशन है। कर्णप्रयाग में मुकेश सिंह नेगी, अनिल नोटियाल, इसके अलावा कालाडूंगी से महेश शर्मा, बंसीधर भगत मैदान में बने हुए हैं। वहीं अगर काशीपुर की हम बात करें तो काशीपुर में नरेंद्र चंद सिंह और त्रिलोक सिंह चीमा भी मैदान में बने हुए हैं। कीचा से तिलकराज बेहड़, राजेश शुक्ला, इन दोनों के बीच कांटे की टक्कर देखने के लिए मिल रही है। वहीं केदारनाथ से मनोज रावत और शैला रानी रावत चुनावी मैदान में उतरे हुए हैं। कोटद्वार से सुरेंद्र सिंह नेगी, ऋतुभूषण खंडूरी, आपको बता दें कि ऋतुभूषण पर खास फोकस किया जा रहा है। इसके अलावा खटीमा में जो कि महत्वपूर्ण सीट है, पुष्कर सिंह धामी यहां मैदान में हैं। ऐसे में किस चेहरे पर आम जनता मुहर लगा रही है, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आज शाम तक तस्वीरें कुछ हद तक साफ हो जाएंगी, लेकिन जो असल नतीजे हैं वो उनके लिए हमें 10 मार्च का इंतजार करना होगा। तो 70 विधानसभा सीटें और 632।
जो प्रत्याशी हैं वो अपनी किस्मत आज आजमा रहे हैं और लाखों की संख्या में जो वोटर्स हैं वो वोट करने के लिए पहुंच रहे हैं और ईवीएम में उनकी किस्मत कैद कर रहे हैं। इक्का दुक्का जगह से कुछ ऐसी भी तस्वीरें सामने आई कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ी थी, हालांकि वक्त रहते उन्हें सुधारा गया है, क्योंकि अगर हम पहले चरण में uttar pradesh की बात करें तो बहुत जगह से ये तस्वीरें सामने आई थी कि उन्हें वोट करने के लिए तीन तीन चार चार घंटे का इंतजार करना पड़ा है, लेकिन Uttarakhand में ऐसी स्थिति देखने के लिए अभी तक नहीं मिल रही है। बहरहाल अभी दो घंटे का वक्त बीता है, आगे हम देखते हैं कि स्थिति और तस्वीरें किस तरह की देखने के लिए मिलती है। जैसा कि मेरे सहयोगी लगातार बातचीत कर रहे हैं युवाओं से, तो युवाओं का साफ तौर पर कहना है कि हम बदलाव की स्थिति चाहते हैं, हम चाहते हैं कि वो सरकार बने जो हमारे लिए सोचे, रोजगार देखे, इसके अलावा जो पलायन है उसे रोक सके। वहीं महिलाओं की अगर बात करें तो महिलाओं का साफ तौर पर कहना है कि महंगाई की मार वो लगातार झेलती है, उनके किचन का बजट जो है वो बिगड़ जाता है, तो उसको ध्यान में रखकर वो वोट डालने के लिए पहुंच रही हैं। इसके अलावा बुजुर्ग भी भारी संख्या में पहुंच रहे हैं, जो दुर्गम इलाके हैं वहां पर भी व्यवस्था की हुई है कि लोग पहुंचे और यहां पर वोट कर सके। तो रुड़की, बहादराबाद और पौड़ी ऋषिकेश का हम रुख करेंगे, उससे पहले तस्वीरें लगातार आपको दिखा रहे हैं। भारी संख्या में मतदाता पहुंच रहे हैं, अलग अलग जगह से जो हॉट विधानसभा सीटें हैं वो भी हम आपको बता रहे हैं, जहां पर कांटे की टक्कर है वो भी लगातार हम टेलीविजन स्क्रीन के माध्यम से आपको बता रहे हैं।